हेलो दोस्तों, आज हम ऐसे टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिसका एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट आने का चांसेस है। वो थ्योरम है reisz fischers theorem. तो देखते हैं इसका स्टेटमेंट क्या कहता है। The necessary and sufficient conditions for a sequence F n of function. हम लोग इस थ्योरम में दो कंडीशन लेकर चलते हैं, एक नेसेसरी कंडीशन और दूसरा सफिशिएंट कंडीशन। इन दोनों कंडीशन के थ्रू हमें इस थ्योरम को प्रूव करना होता है, necessary and sufficient condition. And the function F n belongs to L to the power P A B. इसमें ए और बी एक सेट रहता है जिसमें L to the power P A B और वो क्या रहता है, कन्वर्ज रहता है। तो यहाँ लिखा है कि ये function F n belongs to L to the power P A B converge, it means to a function. इस प्रकार ये function f belongs to L to the power P A B के लिए क्या होता है, हमें डिफाइन करना होता है कि norm F m minus F n P equal zero. तो हमें इस थ्योरम में यही प्रूव करना रहता है, norm F m minus F n वो किसके, जीरो के इक्वल, जहाँ जो एम और एन का वैल्यू कहाँ तक रहता है, इंफिनिटी तक रहता है। इसका एक अदर स्टेटमेंट हम लोग राइट कर सकते हैं कि N L P space is complete space, मतलब ये कि जो एल पी स्पेस हम लेंगे वो पूर्ण रूप से क्या होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, तब हम उस थ्योरम को कहते हैं reisz fischers theorem. फिर अब चलते हैं हम इसके प्रूफ की ओर। तो हमें इसमें कुछ लेट करना रहता है, जो स्टेटमेंट में दिया रहता है बस उसी को लेट करके हम लोगों को क्या करना रहता है, इसका प्रूफ निकालना रहता है। तो हमें लेट करना है कि let F n be a sequence of function. हम लोग ये मान रहे हैं कि जो एफ एन है वो सीक्वेंस फंक्शन है, तब वो फंक्शन एफ एन को बिलोंग करना चाहिए L to the power P A B में। And the sequence F n converge to a function F n belongs to L to the power P A B. तब जो सीक्वेंस हम लोग ले रहे हैं एफ एन उसे बिलोंग करना चाहिए किसमें, L to the power P A B में। तब हम इसके लिए क्या करते हैं, एक सीक्वेंस लेते हैं बाय कॉची सीक्वेंस थ्योरम से कि let epsilon is greater zero then there exist del is greater zero. हमें पता है कि जो कॉची सीक्वेंस होता है, कॉची थ्योरम होता है, उसमें हम लोग एप्साइला को ग्रेटर जीरो से मतलब कहा जाए कि एप्साइला को हम लोग ग्रेटर लेते हैं जीरो से, तो उसे एग्जिस्ट करता है डेल इज ग्रेटर जीरो। तब हमें एक सीक्वेंस मिलता है मॉड के फॉर्म में कि mod F m minus F n is less than epsilon, मतलब फंक्शन का जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है, छोटा होता है एप्सिलॉन से। इसे हम दूसरे प्रकार से भी राइट कर सकते हैं, norm F N minus F M is less than epsilon, इसे देंगे हम लोग equation number first. And we prove that, तो हमें प्रूव करना रहता है कि limit n m tends to infinity norm F N minus F M P equal zero. तो हमें ये प्रूव करना रहता है कि जो एप्सिलॉन का वैल्यू है वो क्या हो जाता है, ज़ीरो होता है इस सेट के लिए, जब norm F N minus F M P का जो मान है वो इक्वल हो जाएगा तब। तब हमें फिर से लेट करना रहता है ये प्रूव करने के लिए। तो गिवन जो दिए रहे एप्सिलॉन उसको हम फिर से राइट कर देंगे कि epsilon is greater zero then M N is greater zero. तो एम और एन के वैल्यू भी जीरो से क्या होगा, बड़ा होगा। Then where जो एन जीरो है वो बिलोंग करना चाहिए किसमें, एन में। तो हम अब इसे राइट कर देंगे इसके लिए प्रूफ करने के लिए। तो norm F N minus F M equal F N minus F N plus F minus F M. तो हम लोग इसे प्रूव करने के लिए क्या कर दिए हैं, इन दोनों में माइनस एफ और प्लस एफ को घटा और जोड़ दिए हैं। अब हम इन दोनों नॉर्म फॉर्म को अलग-अलग कर देंगे दोनों फंक्शन के लिए। तो norm F N minus F P plus इनके लिए भी अलग हो जाएगा ये, तो norm F minus F M P. तो इसका वैल्यू अभी हम लोग इक्वेशन फर्स्ट में क्या राइट किए हैं, एप्सिलॉन, इसलिए ये हो जाएगा एप्सिलॉन और इसके लिए भी राइट हो जाएगा एप्सिलॉन। तो ये दोनों जुड़ जाएगा तो फिर क्या हो जाएगा, टू एप्सिलॉन। Then हम कह सकते हैं अब कि norm F N minus F M equal हो जाएगा टू एप्सिलॉन का, या इसे हम लोग इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि norm F M minus F M equal to epsilon. हम इसको किसी भी प्रकार से राइट कर सकते हैं बाय थ्योरम। अब हम लोग को थ्योरम में क्या कर, क्या किए हैं हम लोग, जो एम और एन के वैल्यू है वो क्या है, इन्फिनिटिव है, इसलिए हम लोग क्या कर देंगे, जो फंक्शन ले रहे थे कि F M norm F M minus F N P tends to zero, इसलिए इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल, जहाँ एन और एम को हम लोग रखे हैं क्या, इन्फिनिटिव। तो हेंस हमें, हमें प्रूव करना था वो प्रूफ हो जाता है कि limit M N tends to infinity norm F N minus F M equal zero. इस प्रकार क्या हो जाता है, जो कौन सी सीक्वेंस ले रहे हैं वो जीरो के इक्वल हो जाता है। पहला कंडीशन हम लोग का प्रूफ हो जाता है। अब हम लोग चलेंगे इसके दूसरे कंडीशन, सफिशिएंट कंडीशन की ओर। तो इसमें भी हम लोग वही करेंगे जो, जो उसमें किए थे नेसेसरी कंडीशन में। तो लेंगे कि let F N be a sequence of function F N belongs to L to the power P A B such that given epsilon is greater 0 then N M is greater or equal 0.
और जहाँ एन जीरो का वैल्यू है वो बिलोंग करता है एन में। तब हम इसे फिर से राइट कर देंगे कि norm f m minus f n is less than epsilon. इसे देंगे हम, हम लोग इक्वेशन नंबर टू। बस अब इसमें ये ध्यान देना होगा जो पहले हम लोग किए हैं उसमें इस एप्साइला का वैल्यू बस हम लोग इसमें चेंज कर देते हैं। तो हमें प्रूव करना होता है कि, अ, we prove that the sequence of function f belongs to the p a b. तब हम लोग क्या करेंगे, अब इस एप्साइला के जगह में ये रख देंगे कि epsilon equal one upon two to the power k. तो एप्साइला के जगह में हम लोग रखने वाले क्या हैं, टू टू द पावर के। तब हम लोग अब राइट कर देंगे इसके लिए दो सीक्वेंस हम लोग लेट करके चलेंगे कि जब m is greater n के हो, जब m का जो वैल्यू है वो n के से बड़ा हो, तब हम इसके लिए दो सीक्वेंस डिफाइन करेंगे कि we, we suppose that two sequence f g. तो एफ जी के लिए दो सीक्वेंस हम लोग राइट कर देंगे कि f n one f n two it's on f n k. मतलब ये कि जब हम फंक्शन को राइट करेंगे एन वन के लिए, एन टू के लिए, एन एन के के लिए, तो हम लोग दूसरे फंक्शन के लिए भी राइट करेंगे कि g one, g two and g k. तब जो जी के हैं और फंक्शन एफ एन के हैं वो क्या हो जाता है, दोनों इक्वल होता है। तो ये हो जाएगा, इसलिए जी के इक्वल एफ एन के। और इसके अगले सीक्वेंस अगले फॉर्म के लिए हो जाएगा g k plus one and f n k plus one. तो ये दोनों फंक्शन क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है। सो, इसलिए क्या करेंगे, इसका नॉर्म फॉर्म निकाल लेंगे हम लोग कि norm g k plus one minus g k p equal one. इसका नॉर्म फॉर्म इसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है। तब हम इसको समेशन के रूप में राइट करेंगे कि k equal one to infinity norm g k plus one minus g k p, और इसका वैल्यू हम लोग अभी राइट किए हैं क्या है, एप्साइला। तो इसलिए लेस देन आर इक्वल हो जाएगा epsilon, sorry, summation k equal one to infinity one upon two to the power k equal one. तो इसका हम लोग जब समेशन निकालेंगे तो वो भी क्या होता है, वन के इक्वल हो जाता है। इसे हम लोग देंगे अब equation number three. Now we define g. अब हम लोग जी के लिए क्या करेंगे, डिफाइन करेंगे। जी एक फंक्शन हम लोग ले रहे हैं, उसे हम लोग इस रूप में डिफाइन करने वाले हैं कि g x equal mod g one x plus summation k equal one to infinity mod g k plus one minus g k. इसे हम लोग देंगे अब इक्वेशन नंबर फोर।
बट सम कंडीशन है इसके लिए जी के जी एक्स के लिए कि जब जी एक्स के वैल्यू क्या होता है, इन्फिनिटी हो जाता है, तब हम इसके लिए क्या करते हैं, इसका राइट हैंड साइड के लिए कि the series on right hand side of equation four is divergent. तो इसके जो राइट हैंड साइड है ये वाला, वो क्या हो जाता है, डाइवर्जेंट होता है। तब हम इसे इस फंक्शन को इस प्रकार से राइट कर देंगे कि integration a to b mod g to the power p d x इसका whole power one upon p equal रह जाएगा, कर्ली ब्रैकेट लगा देते हैं इसके लिए, तो ए टू बी और ब्रैकेट इसके अंदर रखेंगे mod g one plus summation k equal one to infinity mod g k plus one minus g k and का पावर पी एंड इसके पूरे होल पावर क्या रहेगा, वन अपॉन पी। जब हम इस जी पी के लिए इतना प्रूफ करते हैं तब हम इसमें एक थ्योरम अप्लाई करना होता है, मिनोस्कीस थ्योरम। तो मिनोस्कीस थ्योरम पर हमने वीडियो बना रखे हैं, यदि आप देखना चाहते हैं तो हमारे आई बटन में उसका लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं, ताकि आगे जो हम लोग करने वाले हैं वो आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो अब देखते हैं कि ये हम लोग इसमें मिनोस्कीस थ्योरम किस प्रकार से प्रयोग किए हैं। तो norm G P is less than bracket norm G one P plus, इसके लिए फिर हो जाएगा ये summation k equal one to infinity norm g k plus one minus g k p. अब इसका वैल्यू अभी हम लोग जो इक्वेशन थ्री राइट किए हैं, ये वाला इक्वेशन, इक्वेशन नंबर थ्री ये वाला, उसमें क्या है कि norm g k plus one minus g k p equal क्या है, वन है। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, अब उसमें राइट कर देंगे वन, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, वन के इक्वल हो जाएगा। अब हमें सपोज करना है कि इतना इक्वल क्या है, ए, जो फाइनाइट नंबर है। तो hence implies that norm G P is less than a. इस प्रकार जो फंक्शन हम लोग ले रहे हैं जी का नॉर्म लेस देन हो जाएगा ए से, जहाँ क्या हम लोग का फाइनाइट नंबर है। तब हम लोग कह सकते हैं कि जी है वो L to the power p a set में क्या करता है, इम्प्लाइज क्या करते हैं, बिलोंग करता है। Now let E be the set. अब हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए एक सेट ले रहे हैं ई, ई को क्या मार रहे हैं, एक सेट मार रहे हैं। तब एक पॉइंट हम लोग क्या लेंगे, एक्स लेंगे। कहने का मतलब ये है कि हम लोग लेट करेंगे कि ई एक फंक्शन है तो जी एक्स इक्वल इन्फिनिटिव, क्योंकि इससे पहले हम लोग मान चुके हैं कि जो जी एक्स है उसका वैल्यू इन्फिनिटिव हो तो क्या होता है। तब हम लोग इस फंक्शन के लिए डिफाइन करेंगे कि एफ ऑफ एक्स क्या होता है, जीरो होता है। देन बाय इक्वेशन फोर से हम लोग फंक्शन के लिए राइट कर देंगे कि f of x equal g one plus summation k equal one to infinity G k plus one minus g k. तो हम एफ ऑफ फंक्शन के लिए इस प्रकार से इसे राइट कर देंगे। तो सिंस अब हम लोग क्या करेंगे, हमें प्रूव करना होता है लिमिट के फंक्शन में, इसलिए हमें क्या करना होगा, लिमिट का मल्टीप्लाई करना होगा इसके लिए। तो function f of x equal limit m tends to infinity g one plus summation k equal one to infinity mod sorry bracket g k plus one minus g k, और ये फिर क्लोज कर देते हैं ब्रैकेट। तो बस हमें यही करना रहता है, जो प्रूव करना रहता है उसके हिसाब से हम लोग करते जाते हैं, क्योंकि हमें लिमिट में चाहिए था इसलिए हम लोग क्या किए हैं, लिमिट में कर दिए हैं। अब अब फंक्शन के लिए हम लोग क्या करेंगे कि एफ ऑफ एक्स है वो limit m tends to infinity किसके इक्वल हो जाता है, जी एम एक्स के। तो g m tends to x belongs to a b, मतलब ये है कि जो फंक्शन हम लोग लेंगे जी एम वो उसमें एक्स को ए बी पर बिलोंग करना चाहिए। तो अब हम लेने वाले हैं कि जो फंक्शन एफ ऑफ एक्स है वो जीरो हो तब एक्स को बिलोंग करना चाहिए ई में, और साथ ही हम लेते आए हैं एक्स भी बिलोंग करता है ए बी में, तब हम राइट कर देंगे इसके लिए कि limit n tends to infinity mod g m x minus f of x. अब हम लोग दो सेट ले रहे थे, जी एम और एफ, मतलब ए जी के लिए और एफ के लिए, तो उसको हम लोग क्या किए हैं, बस माइनस बस किए हैं मॉड के थ्रू। और हमें लेना रहता है जो एन है वो इन्फिनिटी तक है, लिमिट है वो एन से इन्फिनिटी तक जाना चाहिए। तो इसलिए क्या करेंगे, limit n tends to infinity mod f of x minus g m x equal हो जाएगा जीरो का, क्योंकि f of x equal zero लिए हैं इसलिए ये सेट के लिए पूरा क्या हो जाएगा ये जीरो। तब हम अब इसके लिए बस फंक्शन जी एम के लिए डिफाइन करेंगे कि g m x equal g one plus summation k equal one to to m g k plus one minus g k. अब हमें जो फंक्शन ले, समेशन ले रहे थे उसमें क्या करेंगे, के इक्वल वन से एम रखेंगे। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, मॉड ले लेंगे अब। तो mod g m equal mod g one इसके लिए और इन इसके लिए भी लेंगे आप, तो ये हो जाएगा mod k equal one to m g k plus one minus g k. ये मॉड इसके अंदर चला जाएगा तो ये हो जाएगा less than or equal g one plus summation k equal one to m mod g k plus one minus g k equal g, और ये सभी इतना वैल्यू जी के इक्वल हो जाता है। सो हेंस इसलिए मॉड जी एम क्या हो जाएगा, लेस देन आर इक्वल हो जाएगा फंक्शन जी के फॉर ऑल एम पर। बट, अ, हम लोग स्टेटमेंट में क्या लिखे हैं कि जो एम और एन का वैल्यू क्या होता है, इन्फिनिटी होता है, तब हम लोग ये मान रहे हैं कि अभी एम का जो वैल्यू है वो इन्फिनिटी हो किस पर, फंक्शन जी के लिए, तब हम इसे इस प्रकार से राइट करेंगे कि mod f minus g m less than or equal, इसके लिए मॉड हो जाएगा तो एफ का मॉड प्लस जी का जी एम का मॉड। तो इसको हम लोग राइट किए हैं क्या है, जी है, तो इसके लिए फिर क्या हो जाएगा जी प्लस जी, फिर ये दोनों जुड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा टू जी। हमें प्रूफ करना है अब इसमें क्या कि limit m tends to infinity f minus g m क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। इसलिए टू जी, जब जी को हम लोग आर्बिट्री मान लेंगे उसका वैल्यू क्या हो जाता है, फिर जीरो के इक्वल हो जाता है। तो इस प्रकार ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब इसे हम लोग राइट कर देंगे इक्वेशन नंबर सिक्स। अब हम इस थ्योरम में लास्ट स्टेज पर एक और थ्योरम अप्लाई करने वाले हैं by Lebesgue dominated convergence theorem. तब हम इस थ्योरम में अप्लाई कर लेंगे तो हम इसे राइट कर देंगे कि limit m tends to infinity a to b, इसको लेंगे integration a to b mod f minus g m to the power p d x. हम लोग जो फंक्शन ए ले रहे हैं ये वाला, उसको इंटीग्रेशन के फॉर्म इस प्रकार से राइट करेंगे। तब क्या होता है कि इसका जो वैल्यू होता है लिमिट के लिए, limit, sorry integration a to b limit m tends to infinity, और इसका वैल्यू क्या अभी हम लोग माने हैं आर्बिट्री रखकर कुछ देर पहले इक्वेशन नंबर सिक्स से ये वाला कि क्या है, जीरो है। इसलिए हम लोग क्या करेंगे कि जो function f minus g m ले रहे हैं वो जीरो हो जाएगा, तो ये जीरो इक्वल ये पूरा टर्म भी क्या हो जाएगा फिर जीरो। तो इसको हम लोग इस प्रकार से राइट किए हैं। अब हम इसको बस कुछ नहीं करेंगे, एक चेंज करते हैं कि यदि इसके पावर वन बाई पी भी लेंगे तो भी क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो limit m tends to infinity integration a to b mod f minus g m to the power p d x whole power one by p भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। So hence limit m tends to infinity इसका normal form f minus g m p equal zero, तो इसका नॉर्मल फॉर्म भी क्या हो जाएगा, जीरो हो गया। अब ये m के लिए है और यदि n के लिए भी हम लोग इसी प्रकार से राइट करेंगे तो ये भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जब m और n दोनों का वैल्यू इन्फिनिटी पर नॉर्मल फॉर्म जीरो हो जाता है तब हमारा ये थ्योरम प्रूफ हो जाएगा। So thus proof by theorem L P space is complete space. इस प्रकार हम इसका दूसरा जो स्टेटमेंट राइट किए हैं कि जो एल पी स्पेस है वो क्या है, कंप्लीट स्पेस है। तब ये हमारा जो थ्योरम होता है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। Thanks for watching.